Hello student, welcome back to YouTube channel Jankari teach. आप सभी को पता है अर्धवार्षिक परीक्षाएं बहुत ही नज़दीक हैं। कक्षा 11वीं की अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए हिंदी के लिए हम व्याकरण देख रहे थे। लगातार सीरीज आपको चैनल पर प्रोवाइड कराई जा रही है। तो चलिए, जैसा कि हमने आपको पिछले कुछ वीडियोस में जो क्वेश्चन आंसर बताए हैं, जिनमें हमने व्याकरण के आपके हिंदी के इलेवेंथ के कंप्लीट कराए हैं, उनमें कुछ टॉपिक हमने कवर करा दिए थे और कुछ रह गए हैं जो कि हम ये आपका पार्ट थर्ड लेके आ गए हैं। ठीक है, हिंदी व्याकरण कक्षा 11वीं का। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेबस आपका संपूर्ण व्याकरण का ये है, और जिनमें से जो टॉपिक रह गए थे पार्ट टू में और वन में, वो हम इस पार्ट थ्री के वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो पूरा पीडीएफ आपको इस प्रकार से पिछले वीडियो में कंप्लीट विद आंसर आपको प्रोवाइड करा दिया गया है। हमें कहाँ से देखना है वो मैं आपको बता देता हूँ, जहाँ से हमारे टॉपिक शुरू होंगे आज के। देखिए, तो यहाँ से हमें बिंब विधान से देखना था और इसके पहले ये सभी हम कंप्लीट कर चुके थे। ठीक है, तो ये आपका पार्ट थ्री। तो बिंब विधान क्या होता है? ठीक है, देखिए बिंब विधान से आप क्या समझते हैं, आपका क्वेश्चन है। तो हिंदी साहित्य में कविता की एक शैली है। बिंब विधान क्या है? हिंदी साहित्य में कविता की एक शैली है। जैसे कई प्रकार की कविताएं की शैली होती हैं, उनमें से एक कविता की शैली है। स्वतंत्रोत्तर हिंदी कविता में, यानी स्वतंत्रता के बाद, ठीक है, स्वतंत्रता जब हमें नहीं मिली थी उसके वो स्वतंत्रता के पहले का समय था, और स्वतंत्रोत्तर यानी स्वतंत्रता के बाद का जो समय है, उस समय जो हिंदी कविता में जैसे जैसे विषय बदलते गए, वस्तु बदली और कवि को जी जो कवि की जीवन दृष्टि है वो भी बदली, वैसे ही शिल्प के क्षेत्र में रूप विधान के नए आयाम भी विकसित हुए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बिंब विधान है, इस प्रकार की जो शैली है वो विकसित हुई। एक प्रकार से बोल सकते हैं कि ये कविता की शैली है जो कवि कवियों के नए नए विचारों के आधार पर बदलती गई, और जैसे जैसे अन्य क्षेत्रों में कवियों ने देखना चालू किया, ठीक है, और अन्य क्षेत्रों में उन्होंने अपनी नज़र डाली और उन चीज़ों पर लिखना शुरू किया, तो ये एक शैली विकसित हो गई जिसे हम बिंब विधान कहते हैं। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिंब के मूल तत्व क्या है। बिंब के मूल तत्व क्या है? इसमें तीन तत्व बताए गए हैं, कल्पना, भाव और केंद्रिक केंद्रिकता। ठीक है, तो ये आपके हो जाएंगे तत्व। उसके बाद कविता में बिंबों का प्रयोग क्यों आवश्यक है, क्वेश्चन आपका इस प्रकार से पूछा जाता है। तो देखिए, कविता में बिंब हमें अपनी बात सरलता से और चिर परिचित ढंग से कर कहने में सहायक होते हैं। यह कविता को अनावश्यक वर्णनात्मकता से बचाते हैं। ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा उसको वास्ट करने से बचाते हैं। ठीक है, पाठक पूर्व से ही उस बिंब के आंतरिक गुण से परिचित होते हैं। ठीक है, हमें पता चल जाता है कि किस बारे में ये कविता है और इस कविता का उद्देश्य क्या है हमें समझाने का। ठीक है, इसलिए भी वे उन बिंबों के माध्यम से कही गई बात को सरलता से आत्मसात कर लेते हैं, यानी जो पाठक होते हैं। बिंब काव्यात्मकता का विशेष गुण है, इसके अभाव में कविता नीरस गद्य की तरह प्रतीत हो सकती है। ठीक है, जैसे हम कोई भी गद्य पढ़ते हैं तो उसमें हम उतना रस नहीं आता है, लेकिन कविता जब पढ़ते हैं तो उसमें रस आता है। ठीक है, तो यदि बिंब उसमें उपयोग नहीं किए गए हैं तो वो नीरस लगेगी, ये इसमें बताया गया है। इसके अलावा बिंब कविता को सजीव बनाते हैं। ठीक है, कविता सजीव लगने लगती है, जीवन के विभिन्न आयामों को हम बिंबों के माध्यम से सटीक ढंग से प्रस्तुत कर सकते हैं। ठीक है, कवियों का जो अनुभव है, जो बदलते परिवेश की जो नए नए ढंग हैं, उनको कवि कविता में डालता है, जिससे एक नई कविता विकसित होती है, जिससे कविता रोचक बनती है। तो इसलिए आवश्यक होता है बिंबों का उपयोग। संवाद लेखन क्या है? देखिए संवाद लेखन, देखिए ये आपका टॉपिक है और क्वेश्चन इससे बनता है संवाद लेखन पे। तो देखिए जैसे कि क्वेश्चन आपका आएगा इस प्रकार से, जनसंख्या नियंत्रण अथवा परिवार नियोजन विषय पर एक डॉक्टर एवं महिला के मध्य होने वाले संवाद लिखिए। ठीक है, तो एक संवाद आपको लिखना है। तो यहाँ पर देखिए पूरा संवाद इसमें लिख दिया है और इस संवाद को आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इस उत्तर को ऐसे ही लिखें, इसी ढंग से लिखें जैसा इसमें लिखा गया है, ज़रूरी नहीं है। बट आपको कुछ ध्यान रखना है कि ये सेंटेंस है, उसमें कहाँ कोमा लगना है, कहाँ क्वेश्चन मार्क लगना है। यदि कोई प्रश्न पूछ रहा है तो वहाँ क्वेश्चन मार्क का उपयोग करते हैं। ठीक है, और कहाँ फुल स्टॉप लगना है, ये सब चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं, तभी आपको पूरे नंबर मिलते हैं संवाद लेखन में। क्योंकि देखिए कोई यदि इसमें जैसे कोई किसी से प्रश्न पूछ रहा है, आपने क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया तो उसका मतलब है कि आपने सही तरीके से संवाद का लेखन नहीं किया है। तो ये यदि आपको आता है संवाद लेखन तो सब छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान रखना होगा। जैसे कि इसमें देखिए महिला बोल रही है, डॉक्टर साहब ये मेरा तीसरा बच्चा है, ये बहुत कमज़ोर है। डॉक्टर क्या बोलते हैं, आप लोग बच्चों पर ध्यान नहीं देते, दो से अधिक संतान ठीक नहीं है। ठीक है, तो डॉक्टर ने कहा। फिर महिला बोलती है, डॉक्टर साहब अधिक बच्चे तो भगवान का वरदान है। उसके बाद देखिए अधिक बच्चे वरदान नहीं, साफ हैं, इससे जनसंख्या बढ़ती है। तो देखिए यहाँ पर देखिए ये कॉमा लगा है ना, इस प्रकार से छोटी छोटी चीज़ें। उसके बाद देखिए यहाँ पर फुल स्टॉप लगा है, इसके बाद जनसंख्या, ऐसे जनसंख्या बढ़ती है, फिर, फिर, फिर फुल स्टॉप। तो इस प्रकार से देखिए फिर महिला जन, जनसंख्या बढ़ने में क्या नुकसान है, तो उसने ये क्वेश्चन पूछा कि क्या नुकसान है, तो ये क्वेश्चन मार्क लगा है। तो ऐसी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद देखिए तो पूरा ये संवाद आप लोग पढ़ लीजिए और इसको देख लीजिए कहाँ कैसा आपको लिखना रहता है। ठीक है, अब ज़रूरी नहीं है कि यही आपका क्वेश्चन पेपर में आ जाए, जस्ट एग्जांपल के लिए मैं बता रहा हूँ कि इस प्रकार से संवाद लेखन किया जाता है, क्योंकि संवाद लेखन किसी भी टॉपिक पे आपको दिया जा सकता है। ठीक है, जैसे आपके दो मित्रों के बीच बीच हुई बातचीत का संवाद लेखन लिखिए, या शिक्षक और विद्यार्थी के बीच की। ठीक है, तो इस प्रकार से जैसे कि ये दूसरा क्वेश्चन आपका है। ठीक है, इसको आपने देख लिया यहाँ पर, ये ठीक है, ये यहाँ से आप देख सकते हैं, ये पूरा आप लोग देख लेंगे, इसको पढ़ लीजिए, ठीक है। और इसको पढ़ के आप लोग स्वयं अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। बस यहाँ पर फुल स्टॉप, विस्मयादिबोधक चिन्ह, इन सब का ध्यान रखना है। जैसे कि इसमें देख सकते हैं, प्रश्न है परीक्षा से पहले दो छात्रों के बीच संवाद लेखन। ये दो छात्रों के बीच मैंने अभी बोला था आपको। देखिए इसमें क्या है, देवेंद्र, देवेंद्र बोल रहा है हेलो गौरव। अब हेलो बोल के यहाँ पर विस्मयादिबोधक चिन्ह लग गया है, ठीक है। ये हमेशा लगता है, किसी भी को भी हम नमस्ते या कुछ भी बोलते हैं तो थोड़ा हम रुकते हैं, तुरंत ही नहीं बोल देते, ऐसे बोलते हैं नमस्ते, थोड़ा हम विराम लेते हैं, उसके बाद हम अगला वाक्य बोलते हैं। फिर हम पूछेंगे कैसे हो, तो इसमें क्वेश्चन है कैसे हो, तो ये प्रश्न है, तो प्रश्न के लिए हम क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। तुम्हारी तैयारी हो गई, एक छात्र पूछ रहा है देवेंद्र गौरव से बोला, तो गौरव बोलता है हाँ मित्र बस हो ही गई है। व्याकरण का एक टॉपिक संधि पुनरावृत्ति के लिए रह गया है, यानी रिवीजन के लिए रह गया है, वह भी जल्दी कर लेता, जल्दी से कर लेता। उसके बाद देखिए यहाँ पर फुल स्टॉप लगा देंगे आप, इसमें नहीं लगा लेकिन लगा देंगे। देवेंद्र, अच्छा तुम्हें पदबंध की पहचान याद है क्या? तो फिर गौरव बोलता है हाँ पदबंध की पहचान तो बहुत ही सरल है। यदि रेखांकित शब्दों के अंत में संज्ञा शब्द हो तो संज्ञा पदबंध, और यदि विशेषण शब्द हो तो विशेषण पदबंध होता है, ठीक है। तो ये उसने समझा दिया उसको, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये संवाद लेखन करना है, और दो मैंने आपको एग्जाम्पल बता दिए, यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद देखिए अनुच्छेद लेखन है। अनुच्छेद लेखन, अनुच्छेद लेखन भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, तीन नंबर या चार नंबर में पूछा जाता है। तो इसमें क्या है, ये एक टॉपिक दे देंगे जिसके ऊपर आपको बहुत ही सार्थक शब्दों में या कहें कि बहुत ही कम शब्दों में एक अनुच्छेद लिखना होता है। जैसे कि अभ्यास का महत्व, इसके ऊपर जितना अच्छा, जितने कम शब्दों में आप लिख सकते हैं वो आपका अनुच्छेद आपको लिखना होता है परीक्षा में। जैसे कि अभ्यास का महत्व यहाँ पर बताया जा रहा है, तो अभ्यास का महत्व क्या है, इस टॉपिक पर आपको अपने विचार लिखने होते हैं। और इसमें भी वही है, सब आपको कॉमा फुल स्टॉप सही जगह पे लगाना होता है, ठीक है। यदि निरंतर अभ्यास किया जाए तो असाध्य को भी साधा जा सकता है। ईश्वर ने सभी मनुष्यों को बुद्धि दी है, उस बुद्धि का इस्तेमाल तथा अभ्यास करके मनुष्य कुछ भी सोच सकता है। अर्जुन तथा एकलव्य ने निरंतर अभ्यास करके धनुर्विद्या से निपुणता प्राप्त की, मतलब धनुर्विद्या में निपुणता प्राप्त की। उसी प्रकार वरदराज ने, जो कि एक मंदबुद्धि बालक था, निरंतर अभ्यास द्वारा विद्या प्राप्त की और ग्रंथों की रचना की। उन्हीं पर एक प्रसिद्ध कहावत बनी है, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान और रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। ठीक है, जो कुएँ के पाट रहती है, आपने देखी होगी, उस पर रस्सी बार बार घिसते रहती है तो उस पर भी निशान बन जाता है, पत्थर को भी काट देती है वो रस्सी। तो वही इसमें समझाया जा रहा है कि अभ्यास का कितना महत्व है। तो ऐसी कोटेशन भी आप यूज कर सकते हैं, दोहा वगैरह जो आपको उससे संबंधित हैं, तो उससे और नंबर आपके अच्छे कटने का चांस नहीं रहता है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये यहाँ पर उसका अर्थ लिखा है जो मैंने आपको बता ही दिया है, वही है, इसको पढ़ लेना आप लोग। अब देखिए ये कुछ टॉपिक और दिए हैं जिसमें सच्चा मित्र है, छात्र जीवन में अनुशासन, पर्यावरण प्रदूषण, इन टॉपिक्स पर यदि मैं अध्यापक होता तो ये टॉपिक कुछ भी हो सकते हैं। हिंदी में है तो आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, उसमें कुछ नहीं है, बस आपको हिंदी शुद्ध लिखना आना चाहिए। और जो पूर्ण विराम, अल्प विराम हम लगाते हैं, कॉमा लगाते हैं, इन सब का आपको ध्यान रखना होगा, तो आपको नंबर पूरे मिलते हैं, एक भी नंबर नहीं कटता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपको सीखनी होगी और ये अभ्यास से ही बनती है। ठीक है, जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं कि अभ्यास से सब निरंतर अच्छा होता है। हम भी जैसे शुरू में वीडियो बनाते थे तो इतना अच्छा नहीं बनता था और ना ही इतना प्रोफेशनल आपको मटेरियल प्रोवाइड करा पाते थे, लेकिन आप देख सकते हैं कि समय के साथ कितना सब चीज़ें इंप्रूव हो चुकी हैं। थंबनेल से लेकर वीडियो क्वालिटी और पीडीएफ क्वालिटी हर चीज़ इंप्रूव होती है। तो ये सब अभ्यास से ही होता है, इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ अभ्यास करते रहिए। अब देखिए भाव पल्लवन इसमें आप देख सकते हैं, भाव पल्लवन से भी एक क्वेश्चन बनता है। भाव पल्लवन क्या होता है, इसमें सेम वैसे ही है, साहित्य समाज का दर्पण है, कुछ फेमस ये वर्ड यानी कि कथन होते हैं जो कि चलते रहते हैं, जैसे ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है, साहित्य समाज का दर्पण है। ठीक है, तो ऐसे कुछ एक प्रकार से आप बोल सकते हैं कि कोटेशन टाइप के होते हैं जिनसे कुछ ना कुछ हमें क्या मिलता है, ज्ञान प्राप्त होता है, नॉलेज मिलता है। तो जैसे दूर के बोल सुहावने होते हैं, तो इसमें बहुत ही गहरी बात छुपी होती है इनमें, तो इन्हीं के ऊपर हमें इसका भाव पल्लवन करना होता है। इसका भाव क्या है, इसके अंदर से क्या भाव निकल के आ रहा है, वो हमें बताना होता है। तो इसमें देखिए साहित्य समाज का दर्पण बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बार बार पूछा जाता है। देखिए भाव पल्लवन साहित्य एवं समाज का घनिष्ठ संबंध है। समाज के धरातल पर ही साहित्यकार साहित्य की रचना करता है। वह अपने साहित्य के माध्यम से समाज को नवीन बोध और दिशा प्रदान करता है, लेकिन समाज के अस्तित्व को नकारने पर साहित्य का सृजन नहीं हो सकता। साहित्य तत्कालीन समाज को राजनीतिक, धार्मिक, विज्ञान, कला और साहित्य, सभ्यता, संस्कृति का जीवंत अंकन करता है। साहित्य के पठन पाठन से तत्कालीन युग की सम्यक जानकारी प्राप्त हो सकती है। इसी तथ्य के दृष्टिपक्ष में मनीषियों ने साहित्य को समाज का दर्पण कहा है। ठीक है, तो साहित्य हम जो पढ़ते हैं उससे हमारे जीवन में बहुत बदलाव आते हैं। कई साहित्य हैं, कई ग्रंथ हैं जिससे हमें ऐसी बातों का पता लगता है जो हम कभी भी, जिनके बारे में हमें पता ही नहीं होता है। जो चीज़ें हमसे पूर्व के जो पूर्वज हैं उन्होंने अनुभव की और साहित्य के रूप में उसको लिखा, कवियों ने, लेखकों ने, उनने अपनी ज़िंदगी के अनुभवों को लिखा और उनने जो सीखा उसको लिखा, तो उससे क्या होता है, समाज के लिए हर तरीके से वो समाज के विकास के लिए और हर तरीके से बहुत ही ज़रूरी होता है, बहुत ही ठीक, तो साहित्य समाज का दर्पण है, इसको आप लिख सकते हैं। अब देखिए इसी प्रकार से दूर के ढोल सुहावने होते हैं या बोल सुहावने होते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि जैसे कि कोई, इसको मैं शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ कि जैसे कि यदि कोई घर में, आपके घर में या आपके गांव में कोई बहुत ही शानदार आपको कोचिंग पढ़ाता हो या कुछ भी कराता हो, तो आप उसको उतना महत्व नहीं देंगे जितना कि एक दूसरे व्यक्ति को देंगे जो तो कहीं और का है या कहीं शहर का है या कहीं दूसरे जगह का है, तो आप उसको महत्व देते हैं। ऐसा ही इसका भाव है। तो इसको आप पढ़ लेना, वैसे आप पढ़ ही लेंगे और इसको अच्छे से कंप्लीट कर लेना। चरित्र सबसे बड़ा धन है और धर्म पार्थक्य नहीं है, इनके ऊपर भी आप लोग देख लेना। बाकी दो मैंने आपको बता ही दिए हैं, इनके ऊपर आप लोग ढूंढ के कंप्लीट कर लेना, ठीक है ना। अब देखिए ये सभी हमारे टॉपिक कंप्लीट हुए। सार संक्षेपण भी यदि आप लोग बोलें तो कमेंट कर दीजिए, वो भी मैं बना दूंगा। कुछ टॉपिक इसमें हमारे रह गए हैं, बाकी तो मैंने आपको सभी कंप्लीट बता ही दिया है इसमें, और पिछले दो वीडियोस में भी हमारे द्वारा आपको बता दिए गए हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का। और वेबसाइट पे विजिट करते रहिए, Jankari teach dot com अपनी वेबसाइट है, और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब कर लेंगे, नेक्स्ट वीडियो भी इसी प्रकार से आपको मिलने वाली है, क्योंकि अर्धवार्षिक परीक्षा की बेहतरीन तैयारी और वार्षिक परीक्षा की भी तैयारी यहाँ कराई जाती है। तो चलिए ऊपर चलते हैं, उसमें देखते हैं। देखिए यहाँ पर सभी टॉपिक लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। कुछ टॉपिक जैसे कि यहाँ पर निबंध लेखन, निबंध कौन से करना है, पत्र कौन से करना है, ये हम आपको अलग से बता देंगे वीडियो बना के, ठीक है। और निपात शब्द, तकनीकी शब्द, ये शब्द कुछ रह गए हैं। और पठित गद्यांश तो आपसे बनते ही हैं, उसमें क्या है उसी में से देखना रहता है आंसर। तो ये सब चीज़ें हैं, कुछ रह गई, बाकी मैंने आपको सभी टॉपिक बता दिए हैं। सारा संक्षेपण रह गया, बाकी तो पूरे कंप्लीट हमारे टॉपिक हो गए हैं। तो Part- 1 2 3 तीनों देख लेना, तो आपका पूरा व्याकरण कंप्लीट हो जाएगा 11th हिंदी का। और इनको यदि कंप्लीट कर लेते हैं तो डेफिनेटली इन्हीं में से आपका पेपर आना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching.